और यदि मन में बदलाब की चाहत हो तो हर चीज संभब है। ऐसा ही एक मामला 36 गड़ की राजनाद गाब जिले की एक स्कूल से सामने आया है जहाँ पर बिना किसी श्वाइस की बदद की स्विक्षकों ने अपनी कड़ी महनत से स्कूल को एक नई पहचान दिया है और सरकार सरकारी स्कूल को सर्व सोभिधा युक्त आधुनी के बिद्यारे बना दिया है। संभबत है यह प्रदेश का पहला सरकारी स्कूल होगा जहां पर मैत्स पार्क तियार किया जा रहा है। इसके लिए ना तो सास्वं से अनुदान मिला है और ना ही किसी जोने प्रतिय निध किल में गड़ित के फार्मूलें जानेंगे। स्कूल केमपस में मैत्स पार्क में तेड़ लाक से अधिक खर्च आएगा। यहां पर बच्चे खुले मैदान में गड़ित की विभिनने जटल आकृतियों प्रमयों और गड़ित के कट्धिने लगने बाले सद्धानतों को ब्याभारी के रूप से समझ सकेंगे। यहां गड़ित की एक घड़ी भी लग रही है जिसके द्वारा खेल खेल में बच्चे सीखने के साथ साथ पार्क का आनद भी लेंगे। इतना ही नहीं। स्कूल के सुक्षकोनी खाली बीरान पड़ी जगह पर साल भर कड़ी मेहनत कर गार्डन को तैयार किया है और स्कूल में फलदार के अलाबा चायादार और और शुधिय गुणों के पौधी भी लगाए हैं। इतना ही नहीं। इन पौधों को पूरे गार्डन के तरह सुझाय गया है। कि यह जो है जब यहां पर जो है हम लोग जास्ट जो है पीटके साल जो है 11 अक्तूबर 2021 को यहां पर आये हुए हैं। अब उसमय पूरा विरान था कुछ नहीं था है यहां पर हम लोग को यह इच्छा जागी कि कम से कम जो है आप इस पिरान जगह को जो है रिजिक कर दें ताकि जो एक बढ़ाई के लिए एक अच्छा महल त्यार होए और आसपास का वतारन जो एकदम स्वक्ष और सुन्दर बन जाए यह हमारी मंसा है और आगे भी यह प्रयाज जो है आगे भी आगे इस तर तक कि करेंगे ताकि जो ही यह बांडरी वाल वेकर और हो जाए ज्य हम हम बहुत अच्छे से सीक रहे हैं यहां पर वातावरन को देखकर उच्छा मैतेमेटिकल प्रक में क्या क्या बन रहे है मैंधिकल मैंथेमाटिकल पार्क में यहां पर ल dłीप मैंत्री ओज वर्ग और बहुत सारे जो हैं वह बन लिए